16 अक्टूबर से T20 विश्व कप शुरू हो रहा है और इसके लिए भारतीय cricket टीम फिलहाल अपनी तैयारियों को परख रही है, जांच रही है कि वो इसके लिए कितनी तैयार है। अगर विश्व कप जीतना है तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि उसके लिए माही वे की ज़रूरत है, मतलब कि माही mahendra singh dhoni के रास्ते पे चलने की ज़रूरत है। क्यों कह रहे हैं वो ऐसा? ऐसी बातें हमने भी पिछले दिनों अक्सर मैच की समीक्षा करते वक्त कही है। यह बताऊंगा, उससे पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज़ 22Scope, मैं हूं राकेश रंजन और इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी प्रोजेश। आप प्रोजेश, विश्व कप आने को है, अगर कोई भी कहता है कि अगर विश्व कप जीतना है तो आप माही वे पर चलें, मतलब कि dhoni के बताए रास्ते पर चलें, तो गलत इसलिए भी नहीं है क्योंकि dhoni ने इसे कई बार साबित करके दिखाया है। उनकी कैप्टनसी में हम सभी जानते हैं कि पहला T20 विश्व कप हमने जीता, 2011 का वर्ल्ड कप जीता, 2013 में ICC champions trophy जीता, 2011 में ICC test champion भी हम बने थे, 2010 में भी बने थे, तो दो बार ICC test championship भी उन्होंने दिलवाया, दो बार एशिया कप दिलवाया। तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि उन्होंने बड़े बड़े टूर्नामेंट्स हमें जीत के दिए। आखिरी बार जब हम विश्व कप के फाइनल में पहुंचे थे, इत्तफाकन तब भी जो कप्तान थे वो mahendra singh dhoni ही थे। तो ये जो T20 विश्व कप का जो फाइनल हमने खेला था आखिरी बार, वो भी dhoni की कप्तानी में खेला था, हालांकि फाइनल हम हार गए थे। तो इस वजह से जो है dhoni को बहुत याद किया जा रहा है। तो एक जो सबसे पहली बात हम करेंगे dhoni के क्वालिटी की, तो वो है उनकी अनऑर्थोडॉक्स कैप्टेंसी। कैप्टेंसी तो सभी करते हैं, सबका एक फार्मूला होता है, उसके अनुसार कैप्टेंसी करते हैं, लेकिन dhoni का कोई फार्मूला नहीं था। वो ऐसे डिसीजन लेने के लिए जाने जाते थे जो कोई सोच नहीं सकता कि उस वक्त इस तरह का डिसीजन लिया जा सकता है। कई बार कहते थे कि cricket की भाषा में कि वो फटका खेल रहे हैं, लेकिन अक्सर उनका फटका सही लगता था। तो ये जो एक अनऑर्थोडॉक्स वे है, कब वो स्लॉग ओवर्स में स्पिनर से गेंदबाजी करवा देते थे ये पता नहीं चला। जो अनऑर्थोडॉक्स कैप्टेंसी है dhoni की, उसके बारे में बताइए।
देखिए, dhoni काफ़ी अनप्रेडिक्टेबल थे। वो कब क्या कहते थे किसी को भी नहीं मालूम रहता था। कोई भी बॉलर एक फिक्स नहीं था कि हाँ मुझे लास्ट ओवर फेंकना है या सेकंड लास्ट ओवर फेंकना है। अगर मही को लगता था कि हाँ अगर ये बॉलर इस स्थान पर काम कर सकता है तो वो उससे गेंदबाजी करवा सकते थे। जैसे हमने एग्जाम्पल के तौर पर जोगिंदर शर्मा को देखिए कि वर्ल्ड कप का जो
जी, सबसे महत्वपूर्ण ओवर।
सबसे महत्वपूर्ण ओवर था वो फेंकने जा रहे थे। कोई बड़ा नाम नहीं था जोगिंदर शर्मा का, लेकिन उन्होंने अंततः भारत को वर्ल्ड कप दिलवाया। तो इस तरह की कई क्वालिटियां हैं जो mahendra singh dhoni में थी। जैसे हम लोग देख सकते थे कि एशिया कप का जो मैच था उसमें खुद ग्लव्स खोलकर जो खड़े हो गए थे और उसमें वो थ्रो करने के बजाय दौड़ कर वो रन आउट किए थे, जिसके चलते भारत वो मैच 1 रन से जीत पाया था। तो ऐसी कई क्वालिटी थी मही के पास जिसका लोग आज भी गुणगान करते हैं।
तो एक अगर हम अभी कप्तानी की बात कर रहे हैं तो जो पहली क्वालिटी निकल कर आई वो ये निकल कर आ रही है और जिसका कि अनुसरण जो है वो किया जा सकता है, rohit sharma उस रास्ते पर चल सकते हैं कि आप मैच के अनुसार जो है फैसले लें, न कि पहले से लिए गए फैसले को मैच में दोहराएं। सामने वाली टीम को भी सोचने दें कि आपने ऐसा क्यों किया। तो वो चीज़ जो है वो dhoni की कप्तानी में दिखती थी। खैर, dhoni को मैच रीड करने की, मैच की क्या स्थिति है उसकी एक अद्भुत क्षमता उनके अंदर थी। जो दूसरी बात हम कहेंगे अनऑर्थोडॉक्स विकेट कीपिंग की, जैसा कि प्रोजेश ने कहा, विकेट कीपिंग भी बहुत उनका अनऑर्थोडॉक्स होता था। अगर आप देखें तो क्या कहता है, उनसे पहले जो विकेट कीपर्स आते थे या जो बड़े बड़े विकेट कीपर्स हुए हैं in the history of cricket, अगर आप उनको देखें तो वो बड़े ही कलात्मक होते थे। जब स्टंपिंग करते तो सिर्फ गिल्लियाँ बिखेर देते थे या रन आउट करते थे तो बिल्कुल विकेट के पीछे खड़े होते थे। dhoni ऐसे थे जो कि विकेट के आगे चले जाते थे और हाथ पीछे करके वो रन आउट कर देते थे।
पीछे से मार
तो ये उनकी अनऑर्थोडॉक्स विकेट कीपिंग को भी हम लोग बहुत मिस कर रहे हैं। एशिया कप में भी हमने देखा कि rishabh pant वो काम नहीं कर सके थे। तो एक जो है उनकी विकेट कीपिंग कह सकते हैं कि स्मार्ट, जो स्ट्रीट स्मार्ट विकेट कीपिंग आप कहते हैं, वो जो होती है वो होता है। तो इवन दो जब वो विकेट कीपिंग भी कर रहे होते थे तो वो कुछ सोच रहे होते थे, वो इन्वॉल्व होते थे गेम में। उस वक्त भी वो मैच को रीड करते थे। इवन दो वो ये रीड करते थे कि जो रनिंग, जो एंड से दौड़ता हुआ बल्लेबाज उनकी तरफ आ रहा है वो विकेट से कितनी दूर है, और जब वो रास्ते में गेंद को रोक के थ्रो करेंगे पीछे की ओर तो कितनी तेजी से करेंगे, ये सारी चीज़ें जो है वो
कितनी बार तो वो गेंद को पकड़ते भी नहीं थे और सिर्फ एक दिशा दे देते थे और जिससे कि प्लेयर रन आउट हो जाता था।
बिल्कुल
तो ये काफ़ी क्वालिटी थी उनके पास। अगर उन्हें लगता था कि हाँ विकेट ग्लव्स खोल के करना है तो वो ग्लव्स खोल लेते थे, हाँ थ्रो करना है तो अब थ्रो करते थे, अदरवाइज वो दौड़ के फिर रन आउट कर देते थे।
जी
तो ऐसी उनके पास एक अद्भुत क्षमता थी, वे काफ़ी पहले रीड कर लेते थे कि हाँ ये चीज़ हो सकता है और उसी के अनुसार वो काम करते थे।
बिल्कुल। तो जो एक उनकी जो विकेट कीपिंग की कला थी, जैसा मैंने कहा कि अनऑर्थोडॉक्स थी, लेकिन उसकी बहुत याद आती है वो, और वो देखना चाहिए, वो विकेट कीपर्स को सीखना चाहिए और उसमें परफेक्शन लाने की ज़रूरत है। देखते तो हम सभी टीवी पर हैं कि dhoni ने इस तरह से रन आउट किया और वो सारी चीज़ें देखते हैं, लेकिन उसे अभ्यास में लाना हमारे विकेट कीपर्स का काम है ताकि उसे परफेक्शन के साथ कर सके और उसका फ़ायदा भारतीय टीम को हो। तो rishabh pant और दिनेश कार्तिक दोनों के लिए ये सीख है कि वो dhoni के विकेट कीपिंग के बताए रास्ते पर चलें, उसे फॉलो करें।
जो तीसरे माही वे की मैं बात कर रहा हूं कि जिस रास्ते पर हमें चलना चाहिए, जो एक महत्वपूर्ण बात है, जो हम बात करते हैं DRS की, जिसे कि एक समय धोनी रिव्यू सिस्टम तक कह दिया गया था, क्योंकि धोनी इसमें मास्टर थे। और हमने हाल के दिनों में देखा है, जैसा मैंने इससे पहले भी एक प्रोग्राम में कहा था कि हम देखते हैं कि जो अभी विकेट कीपर हैं तो rishabh pant वो इतने एक्साइटेड हो जाते हैं कि उन्हें हर बार लगता है कि बल्लेबाज आउट है, और दिनेश कार्तिक ऐसे विकेट कीपर हैं और उनको लगता है कि हाँ वो इतने मैच्योर हैं कि वो हर बार जो है कह देते हैं कि नहीं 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 लगा है, वो हिचकते हैं DRS लेने से। तो कप्तान को मुश्किल होती है। अब कप्तान तो विकेट के पीछे है नहीं, वो मान लीजिए कहीं स्क्वायर ऑफ the wicket जो है फील्डिंग कर रहा हो तो उसके लिए LBW के बारे में बताना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये चीज़ें जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। और यहाँ पर भी जो विकेट कीपर है उसे मैं कहूँगा कि धोनी वे से सीखें कि DRS कैसे लिया जाता है।
देखिए, जब धोनी कैप्टन थे तब तो उनके पास ये डिसीजन थी कि वो कब DRS ले, और जितने बार भी हमने देखा कि धोनी ने DRS लिया है वो 100 में से लगभग 90-95% वो सही होते आया है। और जब विराट कोहली कैप्टन बने तो काफ़ी कुछ धोनी के ऊपर डिपेंड रहते थे। धोनी कैप्टन भले नहीं थे, लेकिन विराट हमेशा उनसे पूछते थे कि DRS लेना चाहिए कि नहीं, और वे हमेशा सही डिसीजन देते थे जिसका फ़ायदा भारतीय टीम को मिलता था। लेकिन धोनी के रिटायरमेंट के बाद rishabh pant आए। rishabh pant काफ़ी यंग खिलाड़ी हैं और काफ़ी एक्साइटेड हो जाते हैं, उन्हें लगता है कि हाँ ये आउट है, ये कैच था। और जस्ट उसके विपरीत दिनेश कार्तिक के साथ है कि जब वो कैच आउट भी होते हैं तब भी वो कोई अपील नहीं करते हैं। तो इस तरह की जो बातें हैं, DRS काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
तो एक जो बात है वो DRS की बात है कि DRS जो है सही तरीके से लिए जाने की ज़रूरत है और इसमें विकेट कीपर की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो rishabh pant और दिनेश कार्तिक जो भी विकेट के पीछे हों वो मैच को परखने और गेंद कहाँ टप्पा खा रही है, बैट्समैन कहाँ है नहीं है, इन सारी चीज़ों को देखे समझे और DRS पर एक परफेक्ट सजेशन जो है कप्तान को दे, rohit sharma को। ये बहुत ज़रूरी है विश्व कप जीतने के लिए, क्योंकि DRS जो होते हैं आपके पास वो मैच का अगर आप एक सही DRS match का पूरा रुख बदल देता है। तो ये तीसरा जो बात की मैंने माही वे की, जो कि उस रास्ते पर चलने की ज़रूरत है। इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है प्रोजेश, जो माही वे की हम बात कर रहे हैं कि उस रास्ते पे हमें चलना चाहिए, भारतीय टीम को चलना चाहिए, वो है communication with players. Not only with players, सिर्फ अपने खिलाड़ियों से नहीं, यहाँ तक कि दूसरे टीम को संदेश पहुँचाना।
कुछ बहुत सारे इंस्टेंसेस हैं, कभी एक बार मैं विस्तृत में उन सारे कहानियों पर बातचीत करूंगा, लेकिन एक कहानी जो मुझे याद आती है जिसमें कि अपनी टीम के खिलाड़ियों के लिए भी संदेश था और विपक्षी टीम के खिलाड़ियों के लिए भी संदेश था। ये बात थी 2008 की और भारतीय टीम जो है ऑस्ट्रेलिया में थी, मेलबोर्न cricket ग्राउंड में मैच हो रहा था। और आप समझिए कि धोनी उस वक्त नए नए कप्तान बने थे, कुल मिलाकर वो शायद कप्तान के रूप में उनका 15वां मैच था और वो बल्लेबाजी कर रहे थे। ऑस्ट्रेलियाई टीम बहुत कम स्कोर पर आउट हो गई थी, 159 रन के आसपास, और भारतीय टीम 102 रन पर 5 विकेट गंवा चुकी थी और rohit sharma और mahendra singh dhoni क्रीज पर थे। आखिरी ओवर में जब 10 रन, मैंने आखिरी ओवर नहीं, 10 रन भारतीय टीम को चाहिए थे, मैच बिल्कुल एक तरफा जा रहा था, 50 ओवर का मैच था, तो ओवर्स काफ़ी पड़े हुए थे। तो उस वक्त क्या होता है कि धोनी पवेलियन की तरफ इशारा करते हैं और इस तरह से करके वो ग्लव्स मांगते हैं कि पवेलियन से कोई ग्लव्स लेकर आओ। ये cricket में कॉमन सी बात है, अक्सर बल्लेबाज जो है ग्लव्स मांगते हैं। तो अब आप सोचेंगे इसमें कौन सी बड़ी बात है, बड़ी बात इसके बाद मैं बताने जा रहा हूँ। वो ग्लव्स लेके वो प्लेयर आता है, तो धोनी को एक्चुअली ग्लव्स नहीं बदलना था, वो उसे बताते हैं कि देखो पवेलियन में जाओ और सारे खिलाड़ियों से कहो कि जब हम मैच जीते तो कोई भी ओवर एक्साइटेड ना हो, कोई अति उत्साह न दिखाए, ठीक है। और दूसरी तरफ जो रनिंग एंड पे rohit sharma है उनसे भी कहते हैं कि जीतने के बाद नॉर्मल बने रहना। और भारतीय टीम वो मैच जीतती है और बहुत ही आप अक्सर देखते होंगे कि धोनी मैच जीतते हैं, विकेट उखाड़ के आराम से वो चले जाते हैं। तो ऐसा ही हुआ। लेकिन वो जो मैं कम्युनिकेशन की बात कर रहा हूँ, देखिए ये कम्युनिकेशन अपनी टीम के खिलाड़ियों के लिए भी थी, उन्हें भी ये कॉन्फिडेंस दिलाने की बात थी कि ऑस्ट्रेलिया को हम ऑस्ट्रेलिया में हरा रहे हैं, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है हमारे लिए। आप अपने आप में विश्वास कीजिए, ये छोटी चीज़ है। इसी तरह से वो अपोनेंट टीम को भी एक मैसेज दे रहे थे यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया को कि देखिए आपके घर में आके आपको हरा रहा हूँ, हमें कोई बहुत ज़्यादा ऐसी बात नहीं है कि हमने कुछ अजूबा कर दिया है, ये हमारा रोज़ का काम है, हम आपको हराएंगे। तो ये जो संदेश देने की कला थी, जो कम्युनिकेशन की हम बात करते हैं खिलाड़ियों के साथ, वो बहुत महत्वपूर्ण होती थी। आप धोनी जब कंधे पर इस तरह से हाथ रख देते थे किसी भी खिलाड़ी के और जब उसे समझाते जाते थे तो वो खिलाड़ी अपने आप जो है उसका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता था। तो ये कम्युनिकेशन जो है वो कहीं ना कहीं इस टीम में थोड़ा सा लैक करते दिख रहा है। और हम देख रहे हैं कि rohit sharma जिन्हें जब ये कप्तान बने थे और जिन्हें आईपीएल में इनको कप्तानी करते देखा था तो बहुत कूल लगते थे, लेकिन आजकल देखते हैं कि छोटी छोटी बात पर खींच जाते हैं। तो ये चीज़ें धोनी से सीखने की है। ये जो माही वे ऑफ कम्युनिकेशन है कि किस तरह से कम्युनिकेट किया जाए, न सिर्फ अपनी टीम से बल्कि विपक्षी टीम से भी, ये सीखने की ज़रूरत है कप्तान rohit sharma को।
जी बिल्कुल, rohit sharma को अभी हमने देखा कि फील्ड पे जिस तरह से उन्होंने 5 आईपीएल खिताब जीता है तो लग रहा था कि उनमें काफ़ी परिपक्वता आ गई है, लेकिन जैसे ही उन्हें भारतीय टीम की कप्तानी मिली है उनका एटीट्यूड बदल गया है। वे वे अब उतने शांत नहीं रह पा रहे हैं, थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी बातों पर फ्रस्ट्रेट हो जा रहे हैं और उसका असर पूरी टीम पे पड़ रहा है, खिलाड़ियों पे पड़ रहा है। जैसे हमने देखा कि अर्शदीप ने कैच छोड़ दिया तो वे काफ़ी नाराज़ हो गए थे। ये एक पार्ट ऑफ the game है, किसी से भी कैच छूट सकता है। और उस समय पर लास्ट ओवर जब अर्शदीप फेंक रहे थे तो अर्शदीप कुछ फील्ड में बदलाव चाह रहे थे, लेकिन उन्होंने उसकी बातों पर ध्यान ही नहीं दिया, जिसका खामियाजा
नहीं देखिए, ये कप्तान ठीक है, कप्तान चाहे तो वो क्या कह सकता है कि नहीं नहीं मैं जिस फील्ड से जा रहा हूँ, लेकिन वो चलने की बात नहीं होती है। आप बॉलर को भी कन्विंस करते हैं कि नहीं तुम अभी ना, मैंने कहा ना कि कम्युनिकेशन की बात, मैंने कहा, बताया भी आपको कि धोनी से जुड़े बहुत सारे किस्से हैं।
नहीं, कॉन्फिडेंस देना चाहिए था,
एक बार मोहम्मद शमी ने बताया कि न्यूजीलैंड में मैच हो रहा था और जब एक कैच छूटा विकेट के पीछे, तो जब कैच छूटा तो वो झुंझला गए, लंच के पहले की आखिरी गेंद थी और उन्होंने बाउंसर मारा दिया आखिरी गेंद, और वो बाउंसर धोनी के भी सर के ऊपर से वो बाउंड्री के लिए चला गया। वो टेस्ट मैच था। तो धोनी जब लौट रहे थे तो उन्होंने कहा शमी को कि तुमको बाउंसर नहीं फेंकना चाहिए था, एक गेंद पहले कैच छूटा था, खुद धोनी से ही छूटा था, लेकिन उन्होंने कहा कि एक गेंद पहले कैच छूटा था तो तुम्हें आखिरी गेंद पर ट्राई करना चाहिए था। तो मोहम्मद शमी बोलते हैं कि मैं तो समझ गया, तो मैंने कहा कि वो क्या है ना माही भाई, वो गेंद जो है वो हाथ से स्लिप कर गई। तो बोला कि तब धोनी ने कहा कि देखो इतने दिनों से खेल रहा हूँ, बहुत आए और चले गए, मुझे सिखाओ मत। तो ये बात जो धोनी की थी, वही मैंने कहा ना कि कब डांटना है, कब पुचकारना है, समझाना है, ये बात धोनी अच्छे से जानते थे।
समझाना है।
तो ये जो कम्युनिकेशन स्किल है वो हर कप्तान को अपने अंदर डेवलप करना चाहिए अगर आपको अच्छा कप्तान बनना है। तो ये चीज़ rohit sharma को सीखनी चाहिए। और विश्व कप जीतना है तो माही वे का जो ये तरीका है, जो माही के इस रास्ते पर जो कम्युनिकेशन का जो माही वे है, उस पर चलने की भी सख्त दरकार है। 4 क्वालिटी की बात कर ली, पांचवें की बात करूंगा। पांचवा है धोनी the finisher. इसके बारे में तो सभी जानते हैं, आप बताएं।
देखिए, धोनी के बारे में इसमें मामले में क्या कहना है कि धोनी ने इतने मैच फिनिश करके गए हैं, लगता था कि हाँ मैच इजी हो रहा है, लेकिन कभी कभी मैच फंस जाता था, लेकिन धोनी काफ़ी शांत रहते थे। लास्ट समय में भी लगता था कि अरे धोनी अभी तक चार्ज क्यों नहीं कर रहे हैं, लेकिन धोनी सही वक्त का इंतजार करते थे, सही गेंदबाजों को चुनते थे और उसके बाद प्रहार करके अकेले एक तरफा मैच जिता कर ले जाते थे। तो ऐसे काफ़ी एग्जाम्पल है जिसमें हमने देखा कि धोनी ने काफ़ी पेशेंस के साथ मैच को फिनिश किया, अनबीटन लौट के आए। ऐसे काफ़ी एग्जाम्पल्स हैं और यही एक लीडर की भूमिका होती है कि वो हमेशा शांत रहें और मैच को वो जिता कर आए, और यही माही ने हमेशा किया है।
बिल्कुल, as a batsman the finisher उनकी तो मतलब आप कह सकते हैं कि ऑल टाइम ग्रेट्स में उनको रखा जाता है फिनिशर के तौर पे। कितनी बार हुआ कि इतने रन चाहिए, कई बार तो देखने वाले को भी लगता था कि अब तो मैच फंस गया, वो टीम के खिलाड़ियों को लगने लगता था, लेकिन उनका अपने ऊपर इतना विश्वास था, वो सिंगल डिनाई कर जाते थे और फिर क्योंकि उनको जानते थे कि मैं कर लूँगा, और वो करके कई बार दिखाया भी। और न सिर्फ as a batsman the finisher Dhoni, जब वो फील्डिंग कर रहे होते थे उस समय भी गेम को कैसे किल करना है वो जानते थे, तो वहाँ पर भी dhoni the finisher दिखते थे कि बिल्कुल जब लगता था कि विपक्षी टीम ऊपर आ रही है उस वक्त कहाँ से अटैक करना चाहिए, विपक्षी टीम की क्या कमजोरी है, वहाँ कहाँ पर हमला करना चाहिए। देखिए दोनों चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है, विपक्ष की कमज़ोरी क्या है और आपके पास उस कमज़ोरी पर हमला बोलने के लिए या आक्रमण करने के लिए हथियार, मतलब कि वो खिलाड़ी कौन सा है, कौन सा बॉलर है, तो वो करते थे। जो अनऑर्थोडॉक्स फील्ड सेटिंग होती थी एक कप्तान के रूप में, वो कई सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि dhoni से सीखने की ज़रूरत है। और मुझे लगता है कि भारतीय टीम को अगर विश्व कप जीतना है तो जो माही वे है, जो dhoni ने कप्तानी और एज ए प्लेयर जो कुछ रास्ते बताए हैं, उस पर चलने की सख्त दरकार है। cricket और अन्य खेलों पर हमारी बातचीत इसी तरह से होती रहेगी। फिलहाल अनुमति दें, नमस्कार।